नमस्कार, UPSC करंट अफेयर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और आज हम बात करने वाले हैं डॉल्फिन की जनगणना के बारे में। आधिकारिक रूप से उड़ीसा के तट पर डॉल्फिन की जनगणना शुरू हुई है। इस तीन दिवसीय डॉल्फिन जनगणना में सौ से अधिक वन्य जीव विशेषज्ञ गणना कर रहे हैं। हाल के वर्षों में उड़ीसा का तट डॉल्फिन की आबादी बढ़ाने में एक आदर्श आवास के रूप में उभरा है। यहाँ 33% की प्रभावशाली वृद्धि दर्ज की गई है। डॉल्फिन जनगणना उड़ीसा के भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान और गाहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य में वार्षिक आधार पर की जाती है। डॉल्फिन की गणना शुरू हो गई है। इसमें दूरबीन, GPS set, range finder, data recording sheet आदि तकनीकों का उपयोग सटीक जनगणना के लिए किया जा रहा है। यह जनगणना लेन देन सर्वेक्षण पद्धति, ट्रांजैक्ट सर्वे मेथड के आधार पर की जाएगी, जिसका दुनिया भर में पालन किया जाता है। उड़ीसा के केंद्रापाड़ा जिला में स्थित भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान एक रामसर स्थल भी है। भीतरकनिका को भारत का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव पारितंत्र भी कहते हैं। उड़ीसा में डॉल्फिन की छह प्रजातियां Irrawaddy, bottle nose, humpback, striped, finless और स्नाइप और स्निपर पाई जाती हैं। उड़ीसा के समुद्री तट पर स्थित गाहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य धामरा नदी के नदी मुख से ब्राह्मणी नदी के नदी मुख तक विस्तारित है। ये ऑलिव रिडले कछुओं के प्रजनन स्थल के रूप में भी प्रसिद्ध है। आपको बता दें, अगस्त 2020 में केंद्र सरकार द्वारा डॉल्फिन को संरक्षित करने के लिए प्रोजेक्ट डॉल्फिन संरक्षण कार्यक्रम शुरू किया गया है। डॉल्फिन के महत्व के कारण 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य डॉल्फिन संरक्षण के प्रति जागरूकता को बढ़ाना है। बिहार के भागलपुर जिले में स्थित विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य देश का पहला डॉल्फिन अभ्यारण्य है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।